हर हर महादेव। आप मुझे श्री सुमिताचार्य जी महाराज के नाम से जानते हैं। कार्तिक मास के विषय पर यह विशेष प्रस्तुति लेकर के आया हूँ, क्योंकि कार्तिक मास प्रारंभ हो चुका है। आप चैनल पर नए हैं तो लाल सब्सक्राइब बटन है, उसे दबा दीजिए और साथ में बेल आइकन बना होगा, उसे भी दबा लीजिए ताकि आप मुझसे निरंतर जुड़े रहें। आज के दिन पूर्व दिशा में यात्रा वर्जित है, क्योंकि दिशाशूल पूर्व दिशा की तरफ बना है। आज द्वितीया तिथि है और इस दिन छोटा जो बैंगन होता है उसे खाना निषेध है, ऐसा ब्रह्मवैवर्त पुराण के ब्रह्मखंड के 27वें खंड के 29वें अध्याय के 34वें श्लोक में कहा गया है। 29 अक्टूबर रविवार से कार्तिक मास प्रारंभ हो चुका है। कार्तिक मास में कुछ बातें वर्जित हैं जो ध्यान देने योग्य हैं। ब्रह्मा जी ने नारद जी से कहा था, कार्तिक मास में चावल खाना, दालें खाना, गाजर, बैंगन, लौकी और बासी अन्न नहीं खाना चाहिए। जितना आपसे बने उतना तो करिए। जिन फलों में बहुत सारे बीज हों उनका भी त्याग करना चाहिए और संसार व्यवहार करने से बचना चाहिए। कार्तिक मास में विशेष पुण्यदायी होता है। प्रातः स्नान करना है, जप करना है, व्रत रखना है, मौन करना है, देव दर्शन करना है, गुरु दर्शन करना है, पूजन, ये सब अभिष्ट फल की प्राप्ति देते हैं। भूमि पर शयन करने कहा गया है, ब्रह्मचर्य पालन करने कहा गया है, दीपदान और तुलसी वंदना करिए और तुलसी के पौधे लगाइए, यह बहुत हितकारी होता है। भगवत गीता का पाठ करना तथा उसके अर्थ में अपने मन चित्त को लगा देना अच्छा माना गया है। ब्रह्मा जी इस विषय में नारद जी से कहते हैं, ऐसे व्यक्ति के पुण्यों का वर्णन महीनों तक भी नहीं किया जा सकता। श्री विष्णु सहस्त्र नाम स्तोत्र का पाठ करिए और ये बहुत लाभदायी होगा। ओम नमो नारायणाय नमः, इस मंत्र का भी जाप करा करिए, जितना हो सके करिए, कम से कम एक माला तो अवश्य करिए, खूब सुंदर सुंदर फल आपको प्राप्त होगा। प्रातः उठिए, कर दर्शन करिए। ओम कराग्रे वसते लक्ष्मी, कर मध्य सरस्वती, कर मूले तु गोविंदा, प्रभाते कर दर्शनम। इससे पुरुषार्थ में वृद्धि होगी और इस भावना से हाथ देखें कार्तिक मास में तो विशेष पुण्यदायी होता है। सूर्य, सूर्योदय के पूर्व स्नान करिए और जो कार्तिक मास में सूर्योदय के बाद स्नान करता है वो अपने पुण्यों का क्षय करता है और जो सूर्योदय से पहले स्नान करता है वह अपने रोग का और पापों का नष्ट करता है। पूरे कार्तिक मास के स्नान से पाप शमन होता है तथा प्रभु प्रीति और सुख दुख व अनुकूलता प्रतिकूलता में सम रहने का सद्गुण विकसित होने लग जाता है। जब से हम छोटे हैं तब से देखते हैं कि हमारी माँ कार्तिक मास में सुबह स्नान करती हैं, बहनें करती हैं, फिर आस पड़ोस की माताओं बहनों के साथ मिलकर भजन गाती हैं। सूर्योदय से पहले स्नान करने से पुण्यदायी ऊर्जा बनती है, पाप नाशनी मति आती है। कार्तिक मास का आप लोग भी फायदा उठाइए। तीन दिन में पूरे कार्तिक मास के पुण्यों की प्राप्ति हो जाएगी। कार्तिक मास के सभी दिन अगर कोई प्रातः स्नान नहीं कर पाए तो उसे कार्तिक मास के अंतिम तीन दिन त्रयोदशी, चतुर्दशी और पूर्णिमा को ओमकार का जप करते हुए सुबह सूर्योदय से तनिक पहले स्नान कर लेने से महीने भर के कार्तिक मास के स्नान के पुण्यों की प्राप्ति हो जाती है।
अब इसमें पंचक के विषय में अगर आप देखते हैं तो सोमवार 20 नवंबर 2023 को दस बज के सात मिनट सुबह से पंचक शुरू होगा और पंचक समाप्त होगा शुक्रवार 24 नवंबर 2023 को चार बज के एक मिनट पर। पंचक प्रारंभ रविवार 17 दिसंबर 2023 को तीन बज के पैंतालीस मिनट पर और समाप्त होगा 21 दिसंबर 2023 को रात में दस बज के नौ मिनट पर। जिनका भी आज जन्मदिन है उनको हार्दिक शुभ शुभकामनाएं और शुभाशुभ ज्योतिष के अनुसार आपका मूलांक तीन आता है। यह बृहस्पति का प्रतिनिधित्व करता है। आप दार्शनिक स्वभाव के होने के बावजूद एक विशेष प्रकार की स्फूर्ति रखते हैं। आपकी शिक्षा के क्षेत्र में पकड़ मजबूत होगी। आप एक सामाजिक प्राणी हैं। ऐसे व्यक्ति निष्कपट, दयालु और उच्च तार्किक क्षमता वाले होते हैं। आप सदैव परिपूर्णता या कहें कि पर प्रोफेशन की तलाश में रहेंगे और साथ ही अनुशासन प्रिय होने के कारण कभी-कभी आप तानाशाह भी बन जाएंगे। शुभ दिनांक तीन, बारह, इक्कीस और तीस आपके लिए होगा। शुभ अंक एक, तीन, छः, सात, नौ होगा। शुभ वर्ष आपके लिए 2028, 2030, 2031, 2034, 2043, 2049 और दो हज़ार बावन होगा। आपके इष्ट देव देवी सरस्वती और देव गुरु बृहस्पति और भगवान विष्णु हैं। शुभ रंग पीला, सुनहरा और गुलाबी आपके लिए रहेगा। यह वर्ष कैसा होगा? नवीन व्यापार की योजना भी बन सकती है। दाम्पत्य जीवन में सुखद स्थिति रहेगी। घर या परिवार में शुभ कार्य होंगे। आपके लिए यह वर्ष सुखद है। किसी विशेष परीक्षा में सफलता मिल सकती है। नौकरी पेशा के लिए प्रतिभा के बल पर उत्तम सफलता का योग है। महत्वपूर्ण कार्य से अच्छे अच्छे योग प्राप्त होंगे और शत्रु भी आपसे भयभीत रहेंगे। इस प्रकार से ये सारी बातें कार्तिक मास के संदर्भ में मैंने कही हैं। आपको यदि ये वीडियो अच्छा लगा हो, वीडियो को खूब शेयर करिए, कमेंट में बताइए कैसा लगा और कुछ अगर पूछना हो तो वो भी पूछ सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना नंबर दे, दे रखा है और एक लिंक दिया है। उस लिंक पर आप फॉर्म भरेंगे तो ज्योतिष सलाह संबंधित अगर बात करना चाहते हैं तो लिंक पर फॉर्म भर करके ही ज्योतिष सलाह प्राप्त होगी। नंबर अन्य ज्योतिष सलाहों के लिए अगर आप डायल करना चाहें तो निश्चित आप कर सकते हैं। चलिए अब आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मैं दोबारा से याद दिला देता हूं, और निरंतर मुझसे जुड़े रहिएगा। आपको निरंतर ऐसे दैनिक अपडेट्स मिलते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। शंकर जी कल्याण करें, खूब मन से भक्ति करिए, शुभाशुभ फलों की प्राप्ति होगी। जय भोले शंकर।